Hello and welcome friends, welcome to Pharmaveda Gyan. तो आज की वीडियो में हम डिटेल पर डिस्कस करेंगे AIIMS में जो रिक्रूटमेंट निकला है security cum fire guard grade two की वैकेंसी के लिए। तो इसमें जो है आपका एग्जामिनेशन प्रोसेस किस तरीके से रहेगा, सिलेबस किस तरीके से रहेगा, आपका एग्जाम पैटर्न क्या रहने वाला है, तो पूरी डिटेल पर हम बात करने वाले हैं। तो लेटेस्ट नोटिफिकेशन जो है रिलीज़ हुआ है, जो कि सिक्योरिटी कम फायर गार्ड का रहेगा। आप देख सकते हैं ये जो नोटिफिकेशन रिलीज़ हुआ है 2023 का ये नोटिफिकेशन है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज़ की अगर हम बात करें तो 35 वैकेंसीज़ में आपको देखने को मिलेगी। जनरल वैकेंसी आपको 13 वैकेंसी है, ईडब्ल्यूएस में 3 है और 4 जो है एससी कैटेगरी के लिए रहेगी। ठीक है, तो 3 इसमें एसटी की है और 12 वैकेंसी आपकी ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए रहेगा। ठीक है, तो ये आपका जो है वैकेंसी निकाली गई है। अगर आप चैनल में नहीं हैं तो चैनल को ज़रूर से आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, लेटेस्ट अपडेट आपको इसी चैनल में मिलेंगे। अब बात कर लेते हैं इसका जो एग्जामिनेशन प्रोसेस रहेगा वो किस तरीके से रहने वाला है। तो आप लोग इस एग्ज़ाम को हिंदी और इंग्लिश दोनों में दे सकते हैं। सीबीटी मोड मतलब कंप्यूटर में आपका जो है एग्ज़ाम कराया जाएगा। एग्ज़ाम की टाइमिंग आपकी डेढ़ घंटे 90 मिनट्स की जो है टाइमिंग रहेगी। अब बात करते हैं किस तरीके से आपका पैटर्न रहने वाला है। तो इसमें जो है आपके 3 स्टेजेस होंगी। पहली स्टेज में आपका ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा जो कि सीबीटी मोड में रहेगा, जिसमें कि मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स आपको क्वालिफाई करने होंगे। सेकेंड स्टेज में आपको फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट वो आपको क्वालिफाई करना होगा। थर्ड स्टेज में फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट। ठीक है, तो 3 स्टेजेस ये रहेंगी। तो अब बात करते हैं पहली स्टेज किस तरीके से रहेगी। तो पहली स्टेज जो है 2 चरणों में जो है डिवाइड कर दी गई है, पहली स्टेज और दूसरी स्टेज। ठीक है, तो जो मेरिट लिस्ट निकलेगी वो आपकी इसी के अकॉर्डिंग निकलेगी। तो लैंग्वेज आपकी हिंदी और इंग्लिश हो सकती है। ठीक है, तो आपको चॉइस मिलेगी, क्वेश्चन आंसर आपके जो रहेंगे वो आपके हिंदी और इंग्लिश आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। जो आपका एग्जामिनेशन प्रोसेस रहेगी वो 90 मिनट की रहेगी, जो कि 100 एमसीक्यू क्वेश्चंस उसमें पूछे जाएंगे। ठीक है, तो 100 क्वेश्चंस इसमें पूछे जाएंगे जो कि एमसीक्यू बेस्ड रहेंगे, जिसमें कि क्या-क्या पूछे जाएगा वो आप देख सकते हैं। जनरल इंटेलिजेंस, ठीक है, जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग के क्वेश्चंस आएंगे। जनरल अवेयरनेस, ठीक है, general awareness, professional knowledge, quantitative aptitude, ability, English, Hindi language and comprehension. ठीक है, तो ये चीज़ें जो हैं आपके 100 नंबर का जो परीक्षा रहेगी उसमें पूछा जाएगा। परसेंटेज आप देख सकते हैं 25 मार्क्स का आपका, देखिए general intelligence, reasoning, quantitative aptitude, ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, और general awareness, professional knowledge, English, Hindi language comprehensive. ठीक है, तो ये आपका 30 नंबर का आपका जनरल अवेयरनेस और प्रोफेशनल नॉलेज के अकॉर्डिंग पूछा जाएगा। ठीक है, तो प्रोफेशनल नॉलेज से आप लोग समझ जाइए कि आपका जो फील्ड है उसी के अकॉर्डिंग जो है पूछा जाएगा। इसके बाद जो है आपका सिलेबस ऑफ पेपर फर्स्ट, जो सिलेबस आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग ही जो है रहेगा। इसमें आपकी अगर आप गलत उत्तर देंगे तो आपका इतने नंबर कट जाएंगे, वन बट्टे थ्री, ठीक है, एक बट्टा तीन नंबर आपके कट जाएंगे। इसके बाद जो है ये पेपर आपको 100 में से पचास प्रतिशत अंक जनरल वालों के लिए, पैंतालीस अंक ओबीसी के लिए, चालीस अंक एससी एसटी को लाना कंपलसरी है, तभी आप लोग क्वालिफाई माने जाएंगे। अब जो है फिजिकल टेस्ट जो रहेगा वो किस तरीके से रहेगा वो आप देख सकते हैं। फिजिकल टेस्ट में आपका अलग अलग क्राइटेरिया है, महिलाओं के लिए अलग है, पुरुषों के लिए अलग है। तो पहले आप देख सकते हैं महिलाओं की जो हाइट है, तो हाइट मेजरमेंट आपकी होनी चाहिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं वन सिक्सटी सेवन सेंटीमीटर जो आपकी पुरुषों की है और महिलाओं की वन फिफ्टी सेवन सेंटीमीटर होनी चाहिए। और रिलैक्सेशन आपका मिल जाएगा अगर आप पर्वतीय क्षेत्र हैं, हिल सर्टिफिकेट अगर आपके पास है तो आपको दो सेंटीमीटर का रिलैक्सेशन मिलेगा, ठीक है। तो ये आपका मेल के लिए है और ये आपका फीमेल के लिए रहेगा, ठीक है। तो ये चीज़ें आप लोग देख लीजिए। अब जो है इसमें चेस्ट जो है पुरुषों की अस्सी सेंटीमीटर होनी चाहिए और पाँच सेंटीमीटर आपकी फूलनी चाहिए और साथ में महिलाओं के लिए किसी भी तरीके का जो है इसमें पैरामीटर नहीं रहेगा। और ये जो हिल सर्टिफिकेट है आपका गढ़वाल, कुमाऊं, हिमाचल, गोरखा, ठीक है, तो ये जितने हमारे हिमालय रीजन के कैंडिडेट्स होते हैं उनके लिए ये रहेगा। ये हो गया आपका। इसके बाद जो है फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट रहेगा। अब देखिए फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट किस तरीके से रहने वाला है, तो इसमें जो आपका ये आपका सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का रहेगा। इसमें जो है आपको महिलाओं के लिए देख सकते हैं, पुरुषों के लिए देख सकते हैं किस तरीके से रहने वाला है। तो आपका लॉन्ग जंप रहेगी, तो दस नंबर आपको लॉन्ग जंप के मिलेंगे। ये हम अभी मेल की बात कर रहे हैं, ठीक है, तो मेल कैंडिडेट्स का ये है और फीमेल का ये है। तो पहले आपको दस नंबर मिलेंगे, मिनिमम आपको थ्री पॉइंट थ्री मीटर तक मारेंगे तो ये आपका महिलाओं पुरुषों के लिए है और महिलाओं के लिए टू पॉइंट सिक्स मीटर रहेगा। इसी तरीके से तीन मार्क्स आपको मिलेंगे जब आप मैक्सिमम तीन चांस आपको इसमें दिए जाएंगे, तो ये आपका रहने वाला है, मतलब दस नंबर का रहेगा, एक नंबर फॉर सक्सेसिव पंद्रह सेंटीमीटर तक, ठीक है। तो ये आपकी लॉन्ग जंप रहेगी, मतलब मिनिमम आपको इससे तो ज़्यादा ही मानना है, थ्री पॉइंट थ्री मीटर से ज़्यादा मानना है और महिलाओं को टू पॉइंट सिक्स मीटर से ज़्यादा मानना है और तीन चांस आपको जो है दोनों को दिए जाएंगे। इसके बाद है हाई जंप। हाई जंप देखिए किस तरीके से रहेगा, इसमें आपको मैक्सिमम दस नंबर मिलेंगे और मिनिमम जो है आपको पाँच नंबर लाना कंपलसरी है। और पुरुषों के लिए वन पॉइंट टू मीटर तक आपको हाई जंप मारनी है और महिलाओं के लिए जीरो पॉइंट नाइन मीटर तक जो है आपको हाई जंप मारनी है। इसमें भी आपको दो चांस मिलेंगे, ठीक है, दोनों को दो चांस मिलेंगे। इसके बाद स्प्रिंट, स्प्रिंट जो है आपको सौ मीटर का जो रहेगा आपको चौदह सेकंड में कंप्लीट करना है, महिलाओं को सोलह सेकंड में कंप्लीट करना होगा, ठीक है। तो सौ मीटर आपको चौदह सेकंड में कंप्लीट और महिलाओं को सोलह सेकंड में कंप्लीट करना होगा, ठीक है। तो ये आपका फिजिकल रहेगा। इसके बाद आपकी रेस रहेगी।
जो कि सेवन नाइन टू, ठीक है, सेवन नाइन टू सेंटीमीटर की रहेगी, जो कि आपको तीन मिनट में कंप्लीट करनी होगी और महिलाओं को जो है चार मिनट का टाइम दिया जाएगा। इसके बाद देखिए यहाँ पे आपको पुल अप करने होंगे, ऑब्स्टिकल्स कंप्लीट करने होंगे, मतलब आपको उठक बैठक करनी होगी, जिसमें कि यहाँ पे आप देख सकते हैं क्लाइंबिंग वॉल, मतलब दीवार जैसी होगी, उसको आपको नागना होगा, जो कि कितनी मीटर लंबी होगी, टू पॉइंट फोर मीटर लंबी होगी, जो कि आपको चार नंबर मिलेंगे तीन मिनट में अगर आप कंप्लीट कर लेते हैं, इस तरीके से रहेगा। इसके बाद जो है अलग अलग प्रोसेस इसमें रहेगी, चिनअप मारना, पुशअप मारना, तो इसमें देख सकते हैं किस तरीके से रहेगा। चार अगर आप मारेंगे बिम, ठीक है, तो बिम खींचने होंगे two point two five metre from the ground. अगर आप ग्राउंड से इतना उठते हैं तो आपको इस तरीके से रहेगा। महिलाओं का भी सेम रहेगा, क्लाइंबिंग जो वॉल है दीवार को नांगना होगा, वन पॉइंट एट मीटर की दीवार होगी, चार मार्क्स आपको मिलेंगे तीन मिनट से पहले पहले अगर आप करेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ें इसमें सभी में सेम रहने वाली, इसकी पीडीएफ मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा, तो आप लोग अच्छे से देखकर अपनी तैयारी को करिएगा। तो ये सारी चीज़ें हो गई। अब देखिए इसमें किस तरीके से रहेगा, तो सारा जो है इसमें एग्ज़ाम प्रोसेस जो है सेम डे रहने का इसमें कुछ ऐसा लिखा है नहीं, लेकिन आप लोग एक बार देख लीजिए, जब Admit card आएगा तो उसमें आपका सारा डाटा क्लियर हो जाएगा। Admit card आपका बीस फरवरी को रिलीज़ होगा, ठीक है, तो बीस फरवरी को आपको जो है Admit card देखने को मिलेगा, तो सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएगी। अभी आप अपने रिटन एग्ज़ाम की तैयारी करते रहें और चैनल के साथ बने रहिए। चैनल को आप लोग Subscribe कर लीजिए, कोई भी अपडेट मिलता है सबसे पहले आपको प्रोवाइड करा देंगे। और आप टेलीग्राम से भी ज़रूर से हमसे जुड़ जाइए, वहाँ आपको डे टू डे अपडेट मिल जाएंगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।